तो दोस्तों आप सभी को बता दें कि बहुत सारे स्टूडेंट कमेंट कर रहे थे कि सर paramedical exam को देखते हुए कुछ VVI important guess question provide कर देते तो अच्छा रहता। तो दोस्तों आप सभी को पता है कि अगर जो भी स्टूडेंट इस चैनल पर पहली बार विजिट कर रहे हैं और ये मेरा पहला वीडियो अगर आप देख रहे हैं तो आप मेरा प्लेलिस्ट में जाकर के paramedical का टोटल वीडियो देख लीजिए, आपका कंसेप्ट क्लियर हो जाएगा, आपका एग्जाम देने में कहीं कोई कठिनाई का सामना नहीं करना पड़ेगा। और साथ ही साथ ये गेस क्वेश्चन लेकर के आए फिजिक्स का और टोटल महत्वपूर्ण क्वेश्चन है। अगर आपको एक एक क्वेश्चन याद करना है तो वीडियो को शुरू से लेकर अंत तक बने रहना होगा, क्योंकि आप सभी को पता है दोस्तों एग्जाम में मात्र चार दिन शेष बचा है। तो आइए दोस्तों वीडियो को स्टार्ट करते हैं, लेकिन उससे पहले आप सभी को बता दें इस चैनल पर पहली बार जुड़े हैं तो चैनल को सब्सक्राइब करें, लाइक करें और अपने दोस्तों के साथ शेयर जरूर करें। तो देखिए पहला नंबर प्रश्न बोला जा रहा है, वस्तुओं का आवेशन किसके स्थानांतरण के फलस्वरूप होता है। स्थानांतरण पूछा गया किसके स्थानांतरण फलस्वरूप होता है, तो वो होता है न्यूट्रॉन के स्थानांतरण से, क्योंकि आप सभी को पता है इसका राइट आंसर डी हो जाएंगे, न्यूट्रॉन। चलिए आगे देख लेते हैं। देखिए दूसरा नंबर जो प्रश्न बोला जा रहा है, जब एबोनाइट की छड़ को बिल्ली के खाल से रगड़ते हैं तो एबोनाइट की छड़ हो जाती है। जी हाँ दोस्तों, आप सभी को बता दें कि अक्सर आप सभी देखते होंगे बाल में अगर पेन को रगड़िएगा तो वहाँ पे घर्षण पैदा होता है। यहाँ पे बोला गया एबोनाइट की छड़ को बिल्ली के खाल से रगड़ते हैं तो क्या होता है, तो जो छड़ में परिवर्तन होता है वो आपका ऋणावेशित हो जाता है। राइट आंसर ये हो जाएंगे। ये सब क्वेश्चन अगर याद करते हैं तो आपका कंसेप्ट क्लियर हो जाएगा। देखिए तीसरा प्रश्न बोला है, समान आवेशों में होता है, यानी कि अगर दोनों समान आवेश है, प्लस प्लस है तो क्या हो जाएगा, अगर प्लस माइनस रहा तो अट्रैक्शन होगा, अगर समान आवेश रहेगा तो क्या होगा, विकर्षण। तो राइट आंसर सी हो जाएंगे। अगर ये सब क्वेश्चन अगर याद कर लेते हैं तो आपका कंसेप्ट क्लियर हो जाएगा। देखिए चौथा नंबर जो प्रश्न बोला जा रहा है, यदि दो विद्युत आवेशों के मध्य दूरी को आधा कर दिया जाए तो उनके मध्य विद्युत बल का मान हो जाएगा। मध्य विद्युत बल का मान हो जाएगा कितना हो जाएगा दोस्तों, चौगुना हो जाएगा, फोर गुना। राइट आंसर सी हो जाएंगे। आगे देख लेते हैं। देखिए पांचवा नंबर जो प्रश्न बोला जा रहा है, दो विद्युत आवेशों के बीच लगने वाले बल से संबंधित है, यानी कि क्या क्वेश्चन क्या है, दो विद्युत आवेशों के बीच लगने वाले बल को जो संबंधित है वो किससे संबंधित है, वो है कूलम का नियम। राइट आंसर बी हो जाएंगे। आगे देख लेते हैं। देखिए छठा नंबर जो प्रश्न बोला जा रहा है, किसी आवेशित चालक का संपूर्ण आवेश उसके क्या रहता है। जो क्वेश्चन बोला है किसी आवेशित चालक का संपूर्ण आवेश उसके क्या रहता है दोस्तों, बाहरी पृष्ठ पर रहता है। इसका राइट आंसर बी हो जाएंगे, बाहरी पृष्ठ पर रहता है। आगे देख लेते हैं। देखिए सेवन नंबर जो प्रश्न बोला जा रहा है, जब कांच की छड़ को रेशम से रगड़ा जाता है तो छड़ क्या हो जाता है। जब कांच की छड़ को रेशम से रगड़ा जाता है तो वो क्या हो जाता है, वो हो जाता है धनावेशित हो जाता है। राइट आंसर बी हो जाएंगे, यानी कि धनावेशित मतलब हो जाता है पॉजिटिव। चलिए आगे देख लेते हैं। आठवां नंबर जो प्रश्न पूछा जा रहा है, दो प्राथमिक रंग लाल और नीले के मिश्रण से कौन सा सेकेंडरी रंग प्राप्त होता है। दो प्राथमिक रंग है जिसमें से एक रेड है और दूसरा नीला है। तो दोनों के मिश्रण से कौन सा रंग बनेगा? मेजेंडा बनेगा। राइट आंसर सी हो जाएंगे। ये सब क्वेश्चन जो है अक्सर पूछे जाते हैं एग्जाम में। देखिए नौवां नंबर प्रश्न है, कौन सा यंत्र समुद्र के से ऊपर की वस्तुओं को देखने के लिए पनडुब्बी में प्रयोग किया जाता है? जी हाँ दोस्तों, आप सभी को बता दें कि आप सभी को बताना है उस यंत्र का नाम जो अक्सर समुद्र के ऊपर की वस्तुओं को देखने में प्रयोग में लाया जाता है। तो वो यंत्र का जो नाम है पेरिस्कोप है। राइट आंसर सी हो जाएंगे, पेरिस्कोप। दसवां नंबर प्रश्न है, किस साल में ओले रोमर ने इतिहास में पहली बार प्रकाश की गति को मापा था? प्रकाश की गति को मापने वाला वैज्ञानिक कौन थे? ओले रोमर। लेकिन इतिहास में पहली बार कब मापा गया था? कब मापा गया था? 1676 में मापा गया था। याद कर लीजिएगा दोस्तों, अगर क्वेश्चन पूछा जाए कि प्रकाश की गति सर्वप्रथम कब मापी गई थी तो 1676 में इसका राइट आंसर हो जाएगा, इसलिए क्वेश्चन को याद करते चलिएगा। देखिए 11 नंबर प्रश्न पूछा जा रहा है, आवर्धक लेंस वास्तव में होता है। आवर्धक लेंस जो होता है वास्तव में कैसा होता है? उत्तल लेंस की तरह होता है, यानी कि उत्तल लेंस ही होता है। राइट आंसर सी हो जाएंगे। देखिए आपका 12 नंबर जो प्रश्न है, पानी से भरे गिलास में एक पत्थर रखा जाता है, पत्थर की वास्तविक आभासी गहराई है। पानी में जो गिलास में पानी भरा हुआ उसमें अगर एक पत्थर रख देते हैं तो उसकी जो वास्तविक आभासी गहराई है वो क्या हो जाएगा? तो उसमें जो परिवर्तन होगा इसकी वास्तविक गहराई से कम हो जाएगा। राइट आंसर बी हो जाएंगे। एहसास होता है कि पानी के तल जो है ऊपर है। चलिए 13 नंबर प्रश्न है, एक यांत्रिक यात्री को अंतरिक्ष में आकाश कैसा दिखाई देता है? ये अंतरिक्ष यात्री को बोला गया, ना कि पृथ्वी से अगर कोई आकाश को देखने के लिए बोला जाए तब। तो यांत्रिक यात्री को आकाश कैसा दिखाई देगा? काला दिखाई देगा, इसलिए राइट आंसर डी हो जाएंगे। देखिए 14 नंबर आपका प्रश्न है, विकिरण की कण प्रकृति की पुष्टि किससे की जाती है? विकिरण की कण प्रकृति की पुष्टि किससे की जाती है? किससे की जाती है? प्रकाश वैद्युत प्रभाव से। राइट आंसर बी हो जाएंगे, प्रकाश वैद्युत प्रभाव। चलिए आगे देख लेते हैं। देखिए 15 नंबर प्रश्न बोला रहा है, फोटोन किसकी मूलभूत मात्रा है? फोटोन जो है किसकी मूलभूत मात्रा है? प्रकाश की मात्रा है। राइट आंसर ये हो जाएंगे फोटोन। चलिए देख लेते हैं। 16 नंबर आपका प्रश्न दिया हुआ है, एक तालाब के किनारे एक मछुआरा मछली को भाले से मारने की कोशिश करता है तो उसे निशाना कैसे लगाना चाहिए? जी हाँ दोस्तों, अगर कोई इंसान मछली मार रहा है या फिर मछुआरा मछली को पकड़ रहा है तो उसको मारने के लिए जो निशाना लगाया जाता है वो कैसे लगाना चाहिए? वो कैसे लगाना चाहिए आपको दोस्तों? जहाँ मछली है उससे थोड़ा नीचे की ओर लगाना चाहिए, तभी जाकर के मछली मरेगा अथवा नहीं मरेगा, इसलिए राइट आंसर सी हो जाएंगे। देखिए 17 नंबर प्रश्न है, तरन ताल वास्तविक गहराई के कम गहरा दिखाई देता है, इसका कारण है। तरन ताल पूछा गया तो इसका वास्तविक कारण क्या है? अपवर्तन। राइट आंसर ये हो जाएंगे, अपवर्तन के कारण कम गहरा दिखाई पड़ता है।
अट्ठारह नंबर प्रश्न है, बरसात के दिनों में जल पर छोटी तेलियां परतों में चमकीले रंग दिखाई देते हैं, यह किसके कारण होता है? जी हाँ दोस्तों, आप सभी देखते होंगे जब बरसात के दिनों में नीचे देखिएगा जम जाएगा पृथ्वी के पास तेलीय पदार्थ की तरह थोड़ा सा चमकीला दिखाई पड़ता है, वह किसके कारण होता है? तो वो होता है आपका प्रकाश का परिक्षेपण के कारण। राइट आंसर बी हो जाएंगे, परिक्षेपण। चलिए आगे देख लेते हैं। उन्नीस नंबर आपका प्रश्न बोला जा रहा है, निम्नलिखित तिथियों में से किसमें दोपहर को आपकी छाया सबसे छोटी होती है? आपको बताना है कि कौन सा ऐसा दिन है, वो आपको डेट के साथ बताना है जिसमें आपका जो प्रतिबिंब बनता है यानी कि छाया बनता है दोपहर के समय में, वो किस डेट में होता है? तो 21 जून में होता है। कब होता है? 21 जून को ये घटना देखने को मिलेगा, इसलिए राइट आंसर बी हो जाएंगे। आजमा लीजिएगा, 21 जून हो जाएगा राइट आंसर। देखिए बीस नंबर प्रश्न बोला जा रहा है, किसी तारे के रंग से पता चलता है उसके, किसी तारे के रंग से पता चलता है उसके, क्या पता चलता है? ताप पता चलता है। राइट आंसर बी हो जाएंगे। तो दोस्तों वीडियो अच्छा लगा तो चैनल को सब्सक्राइब करें, लाइक करें और अपने दोस्तों के साथ शेयर जरूर करें, क्योंकि दोस्तों आप सभी को बता दें कि जो भी स्टूडेंट paramedical के एग्जाम देने वाले हैं वो आप पार मेरा प्लेलिस्ट में जाकर के टोटल वीडियो देख लें, आपका कंसेप्ट क्लियर हो जाएगा। तब तक के लिए बाय बाय दोस्तों, मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में। थैंक यू दोस्तों।